हेलो गाइस, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आज हम पानी पूरी की रेसिपी लेकर आए हैं। पानी पूरी में मतलब कि पानी का छोले का रेसिपी तो हम पहले से ही शेयर किए हैं। आज पानी बनाएँगे पानी पूरी का। तो सबसे पहले इमली को हम भिगो लेते हैं तीस मिनट के लिए। यहाँ पे एक लीटर पानी के लिए चालीस ग्राम के से पचास ग्राम के बराबर इमली लिए हैं। इतना परफेक्ट होगा। सौ एम एल पानी डाल लेते हैं और इसको रख देते हैं अच्छी तरह से फूलने के लिए। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। पानी के लिए चटनी बनाते हैं। यहाँ पे हरा मिर्च हम लिए हैं पाँच से छः, एक इंच अदरक का टुकड़ा, कुछ धनिया के पत्ते, पुदीना का पत्ता है तो आप डालिए, यहाँ पे हम स्किप कर रहे हैं। इन सभी को लेकर पेस्ट बना लेते हैं। इसमें हमको पानी ऐड नहीं करना है, इसी तरह का पेस्ट हमको चाहिए। अब इमली का हम गूदा अलग कर लेते हैं। इसका पानी हमको चाहिए। अच्छी तरह से इमली को मसल लीजिए और बड़ी जाली से इमली को छान लीजिए या फिर गुदा अलग निकाल लीजिए। ये हमारा इमली का पानी है। इसका गुदा हम अलग करके पानी यूज़ करेंगे। अब इसमें हम एक लीटर पानी और ऐड करेंगे। एक लीटर पानी के लिए चालीस से पचास ग्राम इमली परफेक्ट होता है। अब इसमें हम जो चटनी तैयार किए थे वो डालते हैं। इसके साथ ही इसमें और भी मसालों को हम ऐड करेंगे। दो चम्मच के बराबर हमको जलजीरा यूज़ करना है इसमें। जलजीरा डालने से टेस्ट इसका और बढ़ जाएगा। ये हमारा दो चम्मच जलजीरा जाएगा इसमें। इसमें हम काला नमक और जीरा घर पे पीस कर यूज़ करते हैं, उसको डालते हैं। और साथ में ही हम स्वाद के अनुसार आधा चम्मच सेंधा नमक यूज़ करते हैं, वो डालते हैं। यहाँ पे सेंधा नमक की जगह आप वाइट नमक यूज़ कर सकते हैं। ये लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर रहे हैं आधा चम्मच, इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा, स्पाइसी। यहाँ पे हींग को हम स्किप किए हैं क्योंकि जलजीरा का यूज़ किए हैं, उसमें ऑलरेडी पहले से ही रहता है। ये हमारा पानी तैयार हो गया। देख सकते हैं कितना झटपट आसानी से बन गया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और हाँ, अपना रिव्यू दीजिए कैसा लगा वीडियो। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.